जहीं दोस्तों आप सभी का स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल बेस्ट स्टेडी पॉइंट में तो आज मैं आप लोगों के लिए सिंपल इंट्रेस्ट का कुछ इंपोर्टन प्रेस्ट लेकर काया हूँ और अगर आप किसी भी एक्जाम की तैयारी कर रहे हो तो यह है कि देखें दोस्तों पाला प्रेस्ट पाला प्रोस्ट आपका कारा आ है किसी द्धन के सात वर्ष और दस वर्ष के conspiracy अनतर एकसु खिर एक्ज Oh अजि ब्याज किदर पांच परशेंट वार्शिख हो तो तो वा धिजित फैस यत खैस चलिंग more देख़ mówर क members समय, बोल रहा है धनका 7 वर्स और 10 वर्स, ब्याजों का अंतर, तो इसका अंतर कर देंगे, तो 10-7, हमारा समय कितना आ जाएगा, तो 3 वर्स आ जाएगा दोस्तो, अब ध्याद देजिएगा दोस्तो, हमारा ब्याज कितना है, ब्याजों का अंतर बोल रहा है, तो 150 है, इसमें क्या घट रहा है थो मुल्दन और आपको घ्याद करने भूला रहा हूं अध्ण ज्याद कीदेए तो मुल्धन बराबर क्या हióता है तो मुल्धन बराबर कि आप लोग सभी को जानते होंगे यह फर्मूले को दोस्त Ś ग्याज गुने सव बटा समय गुने दर यह फर्मूला उता है दोस्तों अब देखें ब्याज हमारा कितना है तो 150 है अब यहां लिखें 150 गुने सब बटा में समय समय तीन वर्स है और दर हमारा पाँच वर्स है यह लिख दीजिए अब इसको कार दीजिए दोस्तों पाँच दीए पंदरः यह कट गया अग्तीन से काटेजश को तो दोस्ता बार में कट गदे को तो då 1000 को 10 सिला कल दीजेगा तो 1000 आ जाईगा यह आपका मूल धन हो गया दर कितना है दोफिय तो 1000 रुपया यह आपका अंसर हो गया तो सही एंसर क्या हो दोस्तों तो भी नमबर हुआ चले आगे बढ़ते हैं और नेक्स प्रस को देखते हैं जो तो मेरा आवाज के लिए नहीं आएगी थोड़ा सा तविए गड़ बड़ चल रहा है थोड़ा तविए ठीक नहीं है तो आवाज थोड़ा सा गला जाम है चले आप लोग इस चीज को समझ सकते हैं दोस्तों चले दूसरे प्रस को देखिए एक धन का 4% वार्षिक ब्याज की दर से तीन वर्ष का ब्याज और उसके 5 वर्ष के ब्याज से 400 रुपया कम है वह धन ग्याद करें अब धन ग्याद करने बोल रहा है दोस्तों अब यहां ध्य दोस्तों यह 5 वर्ष और यह 3 वर्ष तो समय कितना हो जाएगा 2 वर्ष हो जाएगा कितना हो जाएगा दोस्तों 2 वर्ष अब बोल रहा है दर देखिए दर कितना है तो 4% दर बराबर 4% दोस्तों फिर आपका बोल रहा है ब्याजों से 400 रुपया कम है तो ब्याज कितना है ब्याज बराबर 400 है दोस्तों, ये एक बराबर मैं फर्मूला लिख देता हूँ, आप लोग उसके बाद आज कर लिएगा दोस्तों, चलिए, तब पूछ रहा है धन क्या है, तो धन बराबर और मुल्धन बराबर, मुल्धन बराबर ब्याज गुने 100, बटा समय गुने धर, ये फर्मूला हुता है दोस्तों, आप लोग सभी कोई जानते होंगे, अब देखें दोस्तों, ब्याज हमारा कितना है, तो 400 है, तो 400, गुने 100, बटा समय कितना है, तो 2 वर्स, गुने दर कितना है, तो 4 परसेंट, अब इसको कार दीजे दोस्तों, चार से काटेंगे तो 100 हो आजाएगा, और फिर 2 से काटेंगे तो कितना जागा, 50 अब एक सो को 50 से गुना करेंगे, तो कितना हैगा, 5000 जाएगा, यह आपका answer होगया दोस्तों, तो वा ध़न कितना है, तो 5000 जाएगा, चाहलीए, तो सही answer किया हुआ, तो B नमबर हो और दोस्तों, चलूरे आगे ब देखें तीसरे नमबर प्रस के बोला एक व्यक्ति ने बराबर बराबर धहन छे परसेंट वार्षिक तरफ पर राम को आठ वर्ष के लिए तता स्याम को दस वर्ष के लिए उधार दिया दोनों से व्यक्ति को कुल 2160 प्य व्याज करूप में प्राप्त हुआ परते को दिया द्धन गयाद करें अब दोनों का धन गयाद करने बोल रहा है दोस्तों चालिए अब समय यहां पूछ रहा है देखेंगे समय कितना होगा एक मेंने देख लिए पहले दर दिया हुआ दर लिखते हैं दर बराबर छे परसेंट है और समय बोल राम को आठ वर्ष के लिए और दोनों से व्यक्ति को 216 रुप्य प्राप्थ हुआ नियूस प्राप्थ हुआ थि जब दोनों समोह प्राप्थ हो रहा है 210 रृप और समय को जोड़ेंगे तो क्या करेंगे 8 प्लस 10 वर्स आनि 18 वर्स हो जागा ये समय दोस्तों उस में घटा रहे थे लेकिन अभी जो है आपको जोड़ना पड़ेगा ठीक है तो 18 वर्स हो गया अब बोलो दोनों एक इसकूल 260 प्राप्त परते को दिया गया धन धन अनि मुल धन मुल धन का फर्मूला अभी मैं आप लोगों को बताया ठीक है तो मुल धन बराबर ब्याज कितना है चले ब्याज भी यहां लिख देता हूं मैं एक उन्ड़ जान देजेगा दोस्तों आप लोग रेगुलर वाच किते विडियो दोस्तों ठीक है तैयारी आपकी अच्छी करने तो रेगुलर वाच किते तो ब् ब्याज कितने हमारा एकिस्सो साट रुपया दोस्तों एकिस्सो साट रुपया तो हमारा धन गयात करने बोल रहा है आने मुल्धन गयात करने बोल रहा है तो मुल्धन वराबर क्या होता है ब्याज 21-22 गुने 100 होता है और बटा में समय गुने दर होता है तो समय कितना है 18 वर्स और दर कितना है 6 वर्स आप काटे दोस्तों देखे 6 दिया 6 दिया 18 तीन बटा 36 36 ये बचा दोस्तों अब इसको काटे 18 से 18 दूनी 36 एक जिरू पड़ गया दोस्तों ठीक है अब गुना कर दीजिए 20 को 100 से गुना करेंगे तो हमारा 2000 आ जाएगा दोस्तों अहीं आपका इंसर हो गया तो सही इंसर क्या हो है दोस्तों तो 2000 रुपिया तो देखे ए नमबर में है दोस्तों चलिए आगे बढ़ते हैं और नेक्ष प्रस को देखते हैं चलिए देखे दोस्तों चौथर प्रस को देखिए चौथर प्रस आपका कह रहा है किसी धन के 6 पर्षेंट वारतिक दर से तीर वर्स का ब्याज और छे वर्स के ब्याजों का योग 270 रुपया है तो वह धन ग्याद किजिए अब योग बोल रहा है जब भी योग बोले तो समय को हम जोड़ देंगे समय हमारा कितना हैगा तो तीन वर्स प्लस छे वर्स आनि नौ वर्स आजाएगा दोस्तों नौ वर्स अब क्या है दर हमारा कितना है तो 6 परचेंट है और ब्याजों का योग अनि ब्याज कितना है तो 270 हैं दोस्तों अब उन्हों धन ग्याद करने के लिए AUनि मुल्धन ग्याद करने के लिए तो मुल्धन बराबर मैं फर्मूला आप नहीं लिक और दर कितना है शेपरसेंट अब काटिए नौतिया 27 और च्वाइब तीस अब कितना है दोस्तो तो 100 को पांसो गुणा किजएगा तो 500 अपका एंसर हो गया तो सही एंसर क्या हो दोस्तो तो बी नंबर हुआ दोस्तो अगर आप लोगों को वीडियो अच्छे लोगे हो यह ल लाइक करें चैनल सब्क्राइब करें और वीडियो को अजित सब्सक्राइब करें दोस्तों चलिए अब मिलते हैं साम में तेंक यू